प्यारे दोस्तों, अगर आपको मेरी कहानियां पसंद आती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक और कमेंट भी किया करें ताकि मैं आपके लिए और अच्छी से अच्छी कहानियां अपलोड कर सकूं। आप लोग वीडियो देखते तो हैं, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। आपके लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट्स करने से मुझे बहुत हौसला मिलेगा। शुक्रिया। इधर से उधर सामान घसीटते घसीटते मेरी कमर अकड़ कर रह गई थी। सामान को सलीके से लगाना भी जरूरी था क्योंकि अब्बा बाजार जाते हुए कह गए थे कि अम्मी के साथ मिलकर सारा सामान समेट लूं, जब तक वो कुछ खाने को लेकर आते हैं। अब्बा की नौकरी ने हमें खाना बदोश बना रखा था। हर दूसरे तीसरे साल उनका तबादला होता रहता था। उन्होंने बड़ी कोशिश की तबादले के आर्डर रुकवा दे, लेकिन ये मुमकिन नहीं हो सका और हमें कानपुर से मुंबई आना पड़ा। ये तब्दीली कितनी तकलीफदेह थी इसका अंदाज़ा सिर्फ हमें ही था। एक तो ये कि हम एक मुद्दत से अपने रिश्तेदारों में रहने के आदी हो चले थे, फिर कानपुर के गली कूचों से दिली लगाव भी हो गया था। कमरे की तरतीब पर सरसरी नज़र डालकर मैंने सोचा फिलहाल यूं ही ठीक है, बाद में जो तब्दीली मुनासिब होगी कर ली जाएगी। ये सोचते हुए मैं खिड़की में आकर खड़ी हुई और बाहर का जायजा लेने लगी। अभी कुछ देर हुई थी कि मुझे किसी की नज़रों की चुभन का एहसास हुआ। मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा। एक नौजवान बड़े सलीके से बाल झाड़े हुए सफ़ेद कपड़ों में बड़ी गहरी नज़रों से मेरी तरफ देख रहा था। जैसे ही मेरी और उसकी नज़रें टकराई वो मुस्कुरा दिया और उसका हाथ माथे की तरफ उठा। मेरी जान जलकर रह गई। मैंने गुस्से में खिड़की जोर से बंद की और पीछे हट गई। उसी वक्त अब्बा खाना लेकर आ गए। खा पीकर मैं दूसरे कामों में उलझ गई। रात को जब मैं बिस्तर पर लेटी तो मेरी आंखों में उस नौजवान का चेहरा घूम गया। उसमें कोई ऐसी खास बात नहीं थी, ना ही मुझे उसकी वो हरकत अच्छी लगी थी। मुमकिन है इसलिए कि मैंने उसे पहली बार देखा था और फिर ये कि मेरी जिंदगी में ये पहला मौका था कि किसी नौजवान ने, वो भी किसी अजनबी नौजवान ने इस तरह बेबाकी से मुझे इशारा किया था। मैं उस वक्त उम्र की उस सीमा में थी जब जिस्म और दिमाग में नई तब्दीलियां होती हैं, नए नए सपने आंखों में सजते हैं। मेरा ताल्लुक जिस माहौल से था उसे दकियानूसी कहा जा सकता है। मेरे घरानों में लड़कियों को शिक्षा दिलाना किसी खतरनाक बीमारी से कम नहीं समझा जाता था। कदम कदम पर बिरादरी और रिश्तों की रुकावटें मौजूद थी। जब हम कानपुर में रहते थे तो उस इलाके में इर्द गिर्द के सारे घर रिश्तेदारों ही के थे। वहां इधर उधर ताक झांक करने पर डांटने वाले लोग मौजूद थे। मुंबई आकर पहले ही दिन मुझे जो तजुर्बा हुआ ये मुझे कुछ दिलचस्प लगा। खुशी और खौफ की मिली जुली कैफियत का वो आलम मुझे कुछ कर गुजरने पर उकसाने लगा। मैं थकी हुई थी, इसलिए उस रात उलझी उलझी सोचों में घिरी जल्दी सो गई। दूसरे दिन सुबह सवेरे ही मैं उठ गई। अब्बा के लिए मैंने जल्दी से नाश्ता तैयार किया और वो मुंह अंधेरे ही चल दिए। अम्मी अपनी आदत के मुताबिक सो रही थी। आमतौर पर अब्बा के जाने के बाद मैं दोबारा बिस्तर में घुस जाती थी, मगर उस रोज पहली बार न जाने क्यों मेरी आंखों से नींद गायब हो गई थी।
कुछ देर बाद न चाहते हुए भी खिड़की में जा खड़ी हुई। मेरे दिमाग में कोई बात नहीं थी, इतनी जल्दी वही लोग उठते हैं जिन्हें ड्यूटी पर जाना होता है। गली में अंधेरे और सन्नाटे के सिवा कुछ नहीं था। मैं उस जगह को देखने लगी जहां कल वो नौजवान खड़ा था। देर तक मैं उधर देखती रही जैसे वो नौजवान वहां मौजूद हो। फिर मुझे अपनी बेवकूफ़ी का एहसास हुआ तो खिड़की बंद करके अपने बिस्तर की तरफ बढ़ गई। मैं उस दिन कई बार खिड़की तक गई और बड़ी एहतियात से दूसरी तरफ देखा, मगर वहां कोई नहीं था। मेरी खिड़की और सामने वाली खिड़की का फासला इसलिए कम था कि दरमियान वाली गली पतली थी। जब शाम के साए फैलने लगे तो मैंने खिड़की की दर्ज से फिर झांका। मुझे ऐसा लगा जैसे मेरा दिल उछल कर हलक में आ गया हो। दूसरी तरफ वही मौजूद था। सच्ची बात तो ये है कि मुझे इस पर खुशी हुई कि कोई मेरा इंतजार कर रहा है। वो इधर उधर देखते हुए हमारी खिड़की पर भी नजर डालता और फिर शायद ना उम्मीद होकर दूसरी तरफ देखने लगता। फिर ऐसा हुआ कि उसकी नज़र हमारी खिड़की पर जम सी गई। मालूम नहीं उसे किस तरह वहां मेरी मौजूदगी का एहसास हो गया। उसने मुस्कुराते हुए फिर अपना हाथ उठाकर मुझे सलाम किया। मुझे ऐसा लगा जैसे उसकी नजरें मेरे जहन में उतर गई हो, जैसे मेरे जिस्म में जान ही ना हो। जैसे तैसे मैं वहां से आई और करीब पड़े पलंग पर गिरकर अपनी हालत सही करने लगी। उस लम्हे मुझे वो नौजवान बहुत अच्छा लगा, शायद इसलिए कि वो पहला लड़का था जिसने मुझे इस तरह इशारा किया था। मैंने ऐसे बहुत से किस्से सुन रखे थे जिनमें मोहब्बत के तज़किरे मौजूद थे। इसके अलावा ये कि चाहे जाने का जज्बा शायद हर नौजवान लड़की के दिल में फितरी तौर पर होता है। मेरे जहन के किसी गोशे में भी ये बात थी कि वो लड़का इसी तरह मेरा इंतजार करे, मैं उसे खूब अच्छी तरह आजमाऊं, जी भर के सताऊं और फिर सारे पर्दे, सारी रुकावटें खत्म करके हम एक हो जाएं। उसके बाद ये मेरा रूटीन हो गया कि मैं हर शाम एक वक्त पर खिड़की में जाकर खड़ी होती और उसे सामने देखकर खुश हो जाती। इस तरह ताका झांकी मुझे बहुत अच्छी लगती। मैं सोचती किसी तरह बात आगे बढ़े। एक रोज मैंने जैसे ही खिड़की खोली, एक लिफाफा लहराता हुआ मेरे पास आ गया। मैंने बौखला कर लिफाफा उठाया और मुट्ठी में छुपा लिया। उतने में अम्मी की आवाज आई। वो कह रही थी, जरा घर का ख्याल रखना, मैं पड़ोस में जा रही हूँ। अम्मी चली गई तो मैंने लिफाफा खोलकर खत निकाला और पढ़ने लगी। उसका नाम राशिद था। उसने खत में अपनी मोहब्बत का इजहार किया था। मैं बहुत खुश हो गई कि किसी लड़के ने मुझे लव लेटर लिखा था। मैंने खत को बेख्तियार चूम लिया, फिर उसे अपने सीने से लगा लिया, ये जाने बगैर कि वो लड़का कौन है। मुझे तो ये खुशी थी कि कोई ऐसा है जो मुझे चाहता है और मेरा इंतजार करता है। मैं पगली उस खत को अपनी जिंदगी का हासिल बना बैठी। चाहे जाने की ख्वाहिश कितनी सफ़ाक होती है और चाहत का नशा कितना जालिम होता है।
कि हम लड़कियाँ बिना सोचे समझे एक ऐसे शख्स को अपना सब कुछ समझ लेती है, जिसे पहले कभी देखा और बरता भी ना हो और चाहे उसके बारे में कुछ भी मालूम ना हो, वो अजनबी इस तरह हवास पर छा जाता है कि हर चीज़ में उसकी झलक दिखती है, दिल की हर धड़कन उसी को पुकारती है। रात को मैं जब बिस्तर पर सोने के लिए लेटी तो उसकी कल्पना फिर बेचैन करने लगी। पहले मैं बिस्तर पर लेटते ही कुछ ही देर में सो जाती थी, मगर उस रात काफी वक्त गुजर जाने के बावजूद मुझे नींद नहीं आई। मैं उसी के बारे में सोचती रही कि पलक झपकते दिन निकल आए और फिर मैं खिड़की में जा पहुंचूं और सामने वो खड़ा रहे, मगर वो तो अपने खत के जवाब का इंतजार कर रहा होगा। मैंने सोचा मैं उसे जवाब देने की हिम्मत कहाँ से लाऊं। मैंने फैसला किया कि इशारों इशारों में उसे सब कुछ बता दूंगी, सब कुछ कह दूंगी। इन्हीं सोचों में मुझे खबर भी न हुई कि कब सुबह हो गई। पहली बार कोई ऐसी रात गुजरी थी कि मैं जरा भी ना सोई थी। अब्बा नाश्ता करके ड्यूटी पर चले गए तो मैंने बिस्तर संभाल लिया और सो गई। आँख खुली तो अम्मी को गुस्से में देखा, जैसे तैसे उठकर घर के काम काज निपटाए और फिर अम्मी से तबीयत खराब होने का बहाना करके फिर सो गई। सोते सोते मुझे शाम हो गई और वो वक्त भी गुजर गया जब राशिद अपनी खिड़की में आकर खड़ा होता था। मैं सोचती रही कि राशिद मेरा इंतजार करके चला गया होगा। मैं भी कैसी पागल हूँ कि रात भर जिसके बारे में सोचती रही दिन निकला और मुलाकात का वक्त हुआ तो पड़ी सोती रही। सोचते हुए मैं आप ही आप खिड़की की तरफ बढ़ी और पट खोलकर बाहर देखा, वो मौजूद था। मैंने सोचा कि टाइम के बाद भी मेरा इंतजार कर रहा है, उसे वाकई मुझसे मोहब्बत हो गई है। मैंने उसकी तरफ देखा तो उसने इशारे से पूछा कि मैं कहाँ थी। मैंने बताया कि कोई बात नहीं, बस जरा सो गई थी। फिर उसने जेब से दूसरा लिफाफा निकाला, चौकन्ना होकर इधर उधर देखा और फिर मेरी तरफ लिफाफा उछालकर पीछे हट गया। मैंने लिफाफा उठाकर उसे दिखाया और लिफाफे को चूमकर अपनी रजामंदी जाहिर की और खिड़की बंद करके पीछे हट गई। ये सिर्फ चंद लम्हे थे, मुझ पर किस तरह गुजरे मेरा ही दिल जानता था। लरज़ते हाथों से मैंने लिफाफा खोला और खत निकालकर पढ़ने लगी। इसमें भी मोहब्बत भरी बातें लिखी हुई थी और वो अपने खत का जवाब मांग रहा था। मैंने सोचा कि खत का जवाब जरूर दूंगी, मगर जरा ठहर कर, क्योंकि मैं डर रही थी। मैं किसी मुनासिब मौके की तलाश में थी। अपने खानदान की दूसरी लड़कियों की तरह मैंने भी घर की चार दीवारी में रहकर थोड़ा बहुत लिखना पढ़ना सीख लिया था, फिर भी दिल का हाल बयान करना मेरे लिए मुश्किल था। मैंने बड़ी मुश्किल से कुछ लाइन लिखकर अपनी मोहब्बत का इजहार कर दिया। वो खत मैंने एक शाम गोला बनाकर राशिद की तरफ उछाल दिया। उसके बाद हमारा खतों का सिलसिला चल पड़ा। फिर राशिद ने पड़ोस की एक लड़की जो कि मेरी ही उम्र की थी, उसके हाथ मुझे खत भेजा। इस तरह वो लड़की मेरी मोहब्बत की एक राजदार बन गई। वो लड़की राशिद की दूर के रिश्ते से उसकी बहन भी लगती थी। राशिद ने उसे काफी पहले से मेरे बारे में बता रखा था। जब मैंने राशिद के मोहब्बत नामे का जवाब लिखा तो वो लड़की मदद करने पर तैयार हो गई। उसे अब यकीन हो गया था कि राशिद की मोहब्बत एक तरफा नहीं है। उसका नतीजा ये निकला कि मैं और फरीदा सहेली बन गए। माँ ने भी उसे आने जाने की इजाज़त दे दी तो कोई रुकावट ना रही। वो जब चाहती शोर मचाती चली आती और मुझे खत देकर चली जाती। कभी कभी मैं भी उसके घर चली जाती। एक दिन फरीदा ने मुझसे कहा, राशिद तुमसे मिलना चाहता है। राशिद से मिलने में मुझे कोई एतराज़ नहीं था, लेकिन मेरे ख्याल में ये नामुमकिन था। फरीदा ने बताया कि राशिद उसके घर बिला रोकटोक आ जा सकता है। कभी फरीदा की अम्मी कहीं गई हो तो वो मुझे बुला लेगी, वहीं राशिद भी मौजूद होगा। दो तीन रोज बाद ये मौका मिल गया। फरीदा की अम्मी अपने छोटे बेटे को साथ लेकर किसी के घर गई तो फरीदा ने राशिद के साथ साथ मुझे भी खबर दे दी। फिर वो मुझे आकर ले गई। जाते हुए मेरे पाँव कांप रहे थे। मेरे घर से तीन घर छोड़कर फरीदा का घर था। साथ चलते हुए धीमी आवाज में उसने मुझे कुछ हिदायत दी। जैसे ही हम दोनों घर में दाखिल हुए, राशिद वहां पहले से था। कुछ ही देर बाद मैं और राशिद कमरे में एक साथ बैठे थे और खामोशी थी। उस खामोशी को राशिद ने ही तोड़ा। उसने मुझसे कहा, मुझे यकीन नहीं आ रहा कि मेरे ख्वाबों की शहजादी मेरे सामने मौजूद है। उसने मेरे चेहरे पर नजरें जमा दी। मैंने गड़बड़ा कर नजरें चुराना चाही तो वो आगे बढ़ा और बेबाकी से मेरा चेहरा अपनी तरफ करते हुए कहने लगा, हसीन लम्हों को ज़ाय ना करो, कुछ बोलो। मैंने तो सोचा था कि मैं तुमसे अपने दिल का हाल कहूंगा, तुम्हारी बातें सुनूंगा, मगर तुम तो कुछ बोल ही नहीं रही हो। मैं घबरा गई। मुझे उस वक्त तक मर्दों के हरबों का पता नहीं था। मैं कहती भी क्या, उस वक्त मेरी हालत अजीब हो रही थी। हलक में जैसे कांटे से उग आए थे और मुंह खुश्क हो रहा था। उसने बोलने पर ज्यादा जिद नहीं की और अपने अपने तौर पर मोहब्बत की और जुदाई की बातें करता रहा। वक्त गुजरता रहा। मैं उस टाइम तक खासी संभल चुकी थी, इसलिए एक आध जुमला बोलती रही। जब फरीदा की अम्मी के आने का वक्त हो गया तो वो जाने के लिए उठ खड़ा हुआ। जाते जाते उसने जेब से एक अंगूठी निकाली और मुझे पहनाना चाहा। मैंने आहिस्ता से हाथ आगे बढ़ा दिया तो उसने मेरा हाथ थाम लिया और अंगूठी पहनाते हुए बोला, रुबीना डियर, दुआ करो ये हाथ हमेशा मेरे हाथ में रहे। वो मुझे प्यार से देखता हुआ चला गया। उसके जाते ही फरीदा कमरे में आ गई और छेड़छाड़ करने लगी। उस मुलाकात के बाद मेरे और राशिद के बीच पर्दे दूर होते चले गए, शर्म दूर होती चली गई। वो छोटे मोटे तोहफे पहुंचाता रहा और मैं उन मोहब्बत भरे तोहफों को सीने से लगाती रही। मुझे राशिद से गहरा दिली लगाव हो गया था। ये मोहब्बत भी कैसी अजब होती है कि दो अनजाने दिलों की धड़कनों को एक साथ कर देती है। मुझे भी राशिद से मोहब्बत हो गई थी। मेरी आंखें उसका चेहरा तलाश करती रहती और कान उसकी बातें सुनने को बेताब रहते। मैंने महसूस किया कि मैं उसके बगैर जी नहीं सकती। अगरचे फरीदा की वजह से हम कभी कभार मिल लेते थे, मगर ये मुलाकात बहुत कम वक्त के लिए होती थी। कुछ देर की ये मुलाकात मेरे सीने में इश्क की आग को और तेज कर देती थी। राशिद की बेकरारी भी उरूज पर पहुंच गई थी। जब भी मौका मिलता वो दीवानावार अपनी मोहब्बत का इजहार करता, अपनी बेकरारियों का हाल सुनाता और मैं सोचती मेरी किस्मत कितनी अच्छी है कि राशिद जैसा चाहने वाला मिला है। दिन गुजरते गए, मोहल्ले वालों से ताल्लुकात बढ़ते गए। अब मुझे यहाँ अजनबियत का एहसास नहीं रहा था।
कुछ घर ऐसे थे जिसे अम्मी के ताल्लुका इतने बढ़ गए कि जरा जरा सी बात पर अम्मी से सलाह मशवरे किए जाते। मुमताज़ का घर भी उन्हीं में से एक था। वो हमारे घर के सामने वाली कतार में रहती थी। इन दिनों उसकी शादी की बात चल रही थी, फिर बात पक्की हो गई और तारीख ठहर गई और शादी की तैयारी होने लगी, जिनमें शामिल होना ज़रूरी था। अम्मी का ज़्यादातर वक्त मुमताज़ के घर गुजरता। मुमताज़ की हल्दी का वक्त आ गया। इन मसरूफियत में राशिद से नहीं मिल सकी। कुछ देर के लिए शादी का घर छोड़कर फरीदा के साथ उससे मिलने गई थी। वो बहुत खफा था और मुझे रोकना चाहता था, लेकिन मैं फिर आने का कहकर फरीदा के साथ मुमताज़ के घर वापस आ गई। फिर मुमताज़ की बारात का दिन आ गया। शाम का वक्त था और हमारे जिम्मे कोई काम नहीं था सिवाय आने वाली औरतों की खातिर का। इसके लिए मुमताज़ के घर वाले और रिश्तेदार काफ़ी थे। फिर भी छोटे मोटे बहुत से काम निकल आए जिन्हें निपटाना ज़रूरी था। बारात आने से कुछ देर पहले मुमताज़ की अम्मी ने हमसे कपड़े वगैरह चेंज करने को कहा। मैंने अपने कपड़े सुबह ही फरीदा के घर रख दिए थे। औरतों के शामियाने से निकलकर हम फरीदा के घर आ गए और जल्दी जल्दी तैयार होने लगे। मैं तैयार हो रही थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने राशिद खड़ा था। मुझे याद आया कि उसने इसी वक्त आने को कहा था। वो मुझे देखते ही बोला, रुबीना, तुम बहुत खूबसूरत लग रही हो। वो मेरे करीब आ गया। मैंने शर्मा कर नजरें झुका ली। उसने आगे बढ़कर मेरा हाथ थाम लिया। मैंने कहा, राशिद कोई देख लेगा तो क्या सोचेगा? उसने कहा, कोई देखता है तो देखा करे, मुझे किसी की परवाह नहीं। उसकी नशीली आंखें मेरे वजूद को जला रही थी। राशिद ने कमरा अंदर से बंद कर लिया था। राशिद के कपड़ों से उठती हुई सेंट की खुशबू मुझे बहुत अच्छी लग रही थी। मैं खाली घर में अजनबी के साथ थी, एक अजनबी जिससे अभी मेरा कोई रिश्ता नहीं था, लेकिन मैंने उसे अपना सब कुछ समझ लिया था। मैं उसके पास आने के लिए बेचैन भी थी और अब उसे करीब देखकर खौफजदा भी। राशिद क्या सोच रहा था मुझे खबर नहीं थी। हाँ, ये अंदाज़ा ज़रूर था कि वो सिर्फ मेरे लिए वहाँ आया था और मेरे ही बारे में सोच रहा होगा। उसने बड़े प्यार से मेरा चेहरा अपनी तरफ घुमाया। मैं वापस जाना चाहती थी, लेकिन उसने मुझे रोक लिया। उसने आगे बढ़कर मेरे कंधे पर हाथ रख दिया। मैं उसके करीब गई तो दिल की धड़कन तेज हो गई। फिर उसने एक कदम और आगे बढ़ाया और फिर हमारे दरमियान कोई फासला ना रहा। मैंने उसके वजूद की खुशबू अपने वजूद में उतरते महसूस की तो मैंने आंखें बंद कर ली। दूसरे ही लम्हे हल्के हल्के सुरूर की लहर मेरे सारे जिस्म में दौड़ती चली गई। सांसों की डोर उलझी तो मुझे यूं लगा जैसे मैं पाताल में गिर रही हूँ। वो बेतहाशा मेरे गालों, होंठों और गर्दन को चूम रहा था। मैंने उसके बाजू का सहारा ले लिया और मैं भी जज्बात के तूफान में बहने लगी और लड़खड़ाती हुई बेड पर ढेर हो गई। फिर मुझे याद नहीं क्या हुआ। इतना एहसास ज़रूर था कि शायद मैं अपने हवास में नहीं रही थी। मैंने शायद उसे हटाने की कोशिश भी की थी, लेकिन ठीक से याद नहीं। हम दोनों एक हो गए थे। वो गुनाहगार लम्हे गुजर गए तो जैसे मुझे होश आ गया। मैं घबरा कर खड़ी हुई। मैंने कहा, ये क्या हो गया राशिद? मेरी आवाज़ भर्राई हुई थी। ये सब कुछ ठीक नहीं हुआ राशिद, ये नहीं होना चाहिए था, ये गलत है। राशिद ने कहा, तुम अच्छे बुरे और गलत सही के चक्कर में ना पढ़ो, सब ठीक हो जाएगा, मुझ पर भरोसा करो। उसी वक्त फरीदा ने दरवाजे पर दस्तक दी तो वो उठकर बोला, खुद को संभालो, बिलावजह तमाशा न बनो। मैंने जल्दी जल्दी सामने लगे आईने में खुद को संवारा, कपड़ों की शिकनें दुरुस्त की और चेहरे पर झूठी मुस्कुराहट सजाए दरवाजे की तरफ बढ़ी। राशिद ने कहा, देखो रुबीना, इस बात का जिक्र किसी से न करना, ये हम दोनों की इज्जत का सवाल है। मैंने उदासी से उसकी तरफ देखा और बाहर निकल गई। बाकी का सारा वक्त मैंने बड़ी तकलीफ और उदासी में गुजारा। मैं खुद को लुटा लुटा महसूस कर रही थी। उस हादसे के बाद तो मेरे और राशिद के दरमियान कोई पर्दा ही ना रहा। मैं न चाहते हुए भी उसके इशारों पर नाचने लगी। रोज नए नए बहाने तराशे जाते। कभी फरीदा के साथ फिल्म देखने का बहाना करके अम्मी से इजाजत ली जाती और मैं राशिद के पहलू में होती। कभी फरीदा के साथ किसी सहेली के घर जाने के बहाने राशिद और मैं एक जान एक जिस्म हो जाते। पहले तजुर्बे के बाद कई बार मैं राशिद की बाहों में मछली। अब फरीदा का घर ही हमारा ठिकाना नहीं था। हमारी मुलाकातें खुद राशिद के घर में भी होने लगी। राशिद के घर का निचला हिस्सा खाली रहता था। रात के वक्त राशिद गली में खुलने वाले दरवाजे को खोल देता था। उसके माँ बाप मकान के ऊपर के हिस्से में रहते थे, नीचे के दोनों कमरे राशिद के पास थे। लज्जत और जिस्मानी सुख मिलने के बावजूद मैं खौफजदा सी रहती। राशिद मुझे दिलासा देता रहता था कि बहुत जल्द हम दोनों एक हो जाएंगे। कुछ दिन बाद मेरी तबीयत बोझल बोझल सी रहने लगी। मेरी इस कैफियत और बदली हुई हालत को अम्मी ने भी भांप लिया। उन्होंने मुझसे पूछा, लेकिन मैंने कुछ ना बताया। उन्होंने फैसला किया कि वो मुझे डॉक्टर के पास ले जाएंगी। मैं ये सुनकर सुन होकर रह गई, ये सोचकर के डॉक्टर जरूर वो बात जान लेगा जो मैं सबसे छुपाए हुए हूँ। फिर अम्मी को ये मालूम हो गया तो कयामत ही आ जाएगी। ये सोचते सोचते मुझे मतली सी महसूस हुई। मैंने खुद पर काबू पाने की कोशिश की तो मेरा सर घूमने लगा और मुझे उल्टी हो गई। शाम हुई तो मजबूरन मुझे माँ के साथ जाना पड़ा। मैं दिल ही दिल में दुआ मांग रही थी कि डॉक्टर को कुछ पता ना चले। डॉक्टर ने मेरा चेकअप किया, फिर अम्मी को मेरे खाने के बारे में हिदायत देकर बोला, घबराने की कोई बात नहीं, पहली बार ऐसा होता है। माँ ने पूछा, क्या पहली बार? डॉक्टर ने कहा, मैं ये कह रहा हूँ कि तुम अपनी बहू का ख्याल रखना, ये माँ बनने वाली है। मैं दो दिन की दवाई लिख दे रहा हूँ, ये ले लेना। अम्मी ने गैर यकीनी अंदाज में डॉक्टर की तरफ देखा। उसने पर्चा लिखकर अम्मी की तरफ बढ़ा दिया। अम्मी ने कुछ सोचकर पर्चा ले लिया और मेरा हाथ पकड़कर घसीटती हुई घर ले आई। घर आकर उन्होंने बुर्का उतार कर एक तरफ रखा और गुस्से से फनकारती हुई बोली, हरामजादी, ये तूने क्या गुल खिलाया है? मैं रोने के सिवा कुछ ना कह सकी। वो अपना चप्पल उतार कर मुझे मारने लगी। मैं खामोशी से पिटती रही। फिर आखिरकार मुझे जबान खोलना पड़ी। मैंने रोते हुए उन्हें सब कुछ बता दिया। उन्होंने मेरी बात सुनकर अपना सर पीट लिया। इस दौरान में अब्बा के घर आने का वक्त हो गया। अब्बा के आने के बावजूद मैं अपने कमरे में लेटी रही। कुछ देर बाद अब्बा और अम्मी की तेज तेज बात करने की आवाज आने लगी।
मैं दरवाजे से लगकर उनकी बातें सुनने लगी। वो दोनों मेरे बारे में बात कर रहे थे। अम्मी का कहना था कि मुझे राशिद के सर मंड दिया जाए, मगर अब्बा उसके खिलाफ थे। वो गैर बरादरी में अपनी लड़की देने पर तैयार नहीं थे। मैं दोबारा आके पलंग पर लेट गई। अम्मी मुझे कोसती रही। मैं अनजाने खदशे की कल्पना से कांपती रही। जरा देर के बाद अम्मा कमरे में दाखिल हुई तो मुझे ये देखकर हैरत हुई कि उनके चेहरे पर अब तनाव नहीं था। मैं उन्हें देखकर उठ बैठी। उन्होंने कहा, कमबख्त अपना आपा संभाल ले, परसों हैदराबाद से तेरे चाचा आ रहे हैं और अनवर भी उनके साथ आएगा। मैं बौखला सी गई। अनवर के बारे में मुझे इतना मालूम था कि मेरी उससे शादी लगी थी और बस, लेकिन ये बात फिक्स नहीं थी। बचपन में ये बात होती रहती थी। फिर वो लोग आ गए, अनवर भी साथ था। शाम को जब अनवर कहीं घूमने बाहर निकल गया तो अब्बा और चाचा बैठकर बातें करने लगे। बातों के दौरान अम्मी ने चचा से कहा, तुम अपनी अमानत भी साथ ले जाओ। और उन दोनों में पता नहीं क्या क्या बात हुई। हंसी हंसी में अनवर से मेरी बात पक्की हो गई। अम्मी ने सख्ती के साथ घर से निकलने पर पाबंदी लगा दी थी। वो खिड़की भी बंद रहती थी जिससे पहली बार मैंने राशिद को देखा था। फरीदा के लिए भी अब हमारे घर के दरवाजे बंद हो चुके थे। मुझ पर कड़ी निगरानी थी। मुझे पता नहीं था कि राशिद का क्या हाल है। एक हफ्ते बाद ही मेरा और अनवर का निकाह हो गया। मैं दुल्हन बनकर मुंबई से हैदराबाद पहुंच गई। मुंबई जहां मेरा सुकून लूटने वाला मौजूद था और जहां से मेरे अतीत की कड़वी यादें जुड़ी हुई थी। ये सब इतनी जल्दी हो गया कि मुझे कुछ समझ में नहीं आया। उसके बाद अम्मी और अब्बा हैदराबाद आए और उन्होंने शानदार दावत करके सारे खानदान वालों का मुंह बंद कर दिया। मैं अनवर की बीवी कहलाने लगी और अनवर को अपनी झूठी वफा, झूठी मोहब्बत का यकीन दिलाने पर मजबूर हो गई। मैं उसके साथ रात दिन गुजारने के बावजूद उससे बहुत दूर थी। शादी होने की कोई सात महीने बाद मेरी तबीयत बिगड़ी तो उसे अनवर की कुर्बत का नतीजा समझा गया, लेकिन मैं आने वाले लम्हों से अंदर ही अंदर डर रही थी। मेरी तबीयत इतनी बिगड़ गई कि अस्पताल में दाखिल होना पड़ा। मैंने एक लड़के को जन्म दिया। ये कोई ऐसी अनहोनी बात नहीं थी जिस पर ताज्जुब किया जाता। एक लड़की सात महीने में भी माँ बन सकती है। हमारी बिरादरी में इससे पहले भी कई ऐसी मिसाल मौजूद थी, इसलिए आने वाला तूफान टल गया। अनवर ने मेरे साथ उस बच्चे को भी पूरी तवज्जो दी जो दरअसल राशिद का बच्चा था, मगर इस राज से मेरी ससुराल में कोई वाकिफ नहीं था। मुझे इस वक्त बड़ा अजीब महसूस होता जब अनवर बच्चे को अपना समझकर खूब प्यार करता। इस दौरान उसे नौकरी भी मिल गई तो खुशी की इंतहा न रही। अनवर मुझे खुद से करीब कर लेता तो मैं आंखें मूंद लेती और राशिद का चेहरा मेरी कल्पना में आ जाता। राशिद जो मेरी पहली मोहब्बत था।
औरत शायद अपनी ज़िंदगी में आने वाले पहले मर्द को कभी नहीं भुला सकती। मुमकिन है मर्दों के साथ भी ऐसा ही हो कि वो पहली औरत को ज़िंदगी भर याद रखते हो, लेकिन किसी मर्द ने ये एतराफ़ नहीं किया। इसकी शायद ज़रूरत भी नहीं क्योंकि मर्द फितरतन हरजाई होता है। राशिद ने मेरा सब कुछ लूट लिया था, लेकिन मैं उसे मुजरिम नहीं समझती थी। मेरे नज़दीक वो बेकसूर था। मुझे यकीन था कि अगर उसे मौका दिया जाता तो वो मुझे अपना लेता। खानदान और बिरादरी की दकियानुसी रिवायत ने मेरे और उसके दरमियान एक दीवार खड़ी कर दी थी। उन्हीं रिवायत की पासदारी में बरादरी की कोई लड़की कभी गैरों में नहीं ब्याही गई थी, चाहे कोई लड़की अपनी भरी जवानी सुलग सुलग कर ही क्यों ना गुजार दे, चाहे वो अपने शौहर की बाहों में होकर भी खुद को दूसरे के करीब महसूस करे, लेकिन ये मुमकिन नहीं कि उसका हाथ बिरादरी से बाहर किसी मर्द के हाथ में पकड़ा दिया जाए। रफ्ता रफ्ता मैं इन बातों की आदी होती गई। अगरचे मुझ पर किसी किस्म की पाबंदी नहीं थी, मगर मुझे अपना दम घुटता महसूस होता, शायद इसलिए कि वो सब लोग मुझे अपनी तमन्नाओं के कातिल नजर आते थे। मैंने खुद को मुश्किल से वहां रहने पर राजी किया था, क्योंकि इसके सिवा मेरे पास कोई और राह भी तो नहीं थी। राशिद के साथ गुजरे हुए दिन रात ही मेरी जिंदगी का सरमाया थे। अतीत के उन्हीं हसीन ख्वाबों के सहारे में जिंदा थी। गुजरते दिनों के साथ अनवर की आमदनी बढ़ती गई। उसने पुराना मकान बेच दिया और हम एक साफ सुथरे इलाके में नया मकान लेकर वहां अपने माँ बाप के साथ रहने लगे। उसी साल मैं एक और बच्चे की माँ बन गई तो अनवर को एक और खुशखबरी मिली। अनवर एक मुद्दत से विदेश जाने की कोशिश कर रहा था, खुदा ने उसकी सुन ली। अनवर दुबई चला गया और मैं घरवालों की नज़र में खुशबख्ती की अलामत बन गई। चचा अक्सर कहते कि जब से रुबीना हमारे घर आई है, हमारे दिन फिर गए हैं। घर का हर फर्द मेरा ख्याल रखता, लेकिन मुझे वो सब जहर लगता। मैं अपने कमरे में लेटी सोचा करती कि लोग मुझे खुशनसीब समझते हैं और मैं अपने अंदर से कितनी टूटी हुई, कितनी जख्म जख्म हूँ। ये किसी को खबर नहीं थी कि मेरे चारों तरफ बहुत से चाहने वाले मौजूद थे, मगर मेरा दिल तो किसी और ही के लिए धड़कता था। मेरी आंखें तो उसके सपने देखती थी जो मुझे मिल नहीं सका। शायद यही इंसान की फितरत भी है, जो उसे नहीं मिलता उसी की तमन्ना करता है। एक दिन चाचा मेरे कमरे में आए और मुझसे कहा, रुबीना बेटी, तुम अकेली कमरे में पड़ी रहती हो, कुछ हंसो बोलो, कहीं आया जाया करो। उसके बाद मैं घर के दूसरे लोगों से मिलने जुलने और हंसने बोलने लगी। दो तीन मर्तबा करीबी मार्केट तक भी चली गई। इस तरह घुटन का एहसास कुछ कम होने लगा तो हफ्ते में एक बार शहर की दूसरी बड़ी मार्केट में भी जाने लगी। इस तरह बहुत सा वक्त गुजर गया। एक दिन मेरी तबीयत कुछ उलझ सी रही थी तो मैं अपने बड़े बेटे को लेकर घर से निकल गई। उसका नाम मैंने अपनी मोहब्बत की निशानी के तौर पर राशिद ही रखा था। अम्मी ने इस पर एक मर्तबा मुझे डांटा भी था, अरे कमबख्त, अभी तक तेरे सर से उस कमीने का भूत नहीं उतरा, शर्म कर, किसी को भनक भी लग गई तो तेरी जिंदगी हराम हो जाएगी, भूल जा उस जलील को। ये उस वक्त की बात थी जब मेरे पहले बेटे की पैदाइश पर मेरी माँ मेरे ससुराल आई थी। उन्होंने मुझे नाम बदलने का मशवरा दिया था और मैं हाँ हूँ करके टाल गई थी। मेरा बड़ा बेटा अब चार साल का हो चुका था और उसे मैंने स्कूल में दाखिल कर दिया था। वो मेरी मोहब्बत की जीती जागती यादगार था, इसलिए मुझे अपने छोटे बेटे से ज़्यादा इससे प्यार था। उसकी गहरी सब्ज आँखें थी। मेरे महबूब की आँखों का रंग भी तो यही था। बेटा अपने बाप पर गया था। बाजार पहुंचकर मैंने अपने बेटे के लिए कुछ खिलौने वगैरह खरीदे। फिर अपने लिए कपड़ा खरीदने एक दुकान की तरफ बढ़ी। चलते चलते ठटक कर रह गई। सामने से आने वाला राशिद ही था। वो मेरे पास आकर मुझे देखकर हैरान रह गया और कहा, मैं अपने ज़ाती काम से आया हूँ, चलो किसी होटल के फैमिली रूम में चलकर बैठते हैं। उसकी नज़र मेरे बेटे पर पड़ी तो मैंने कहा, ये हमारा बेटा है और इसका नाम भी राशिद है। उसने मेरे बेटे को गोद में उठा लिया और प्यार करने लगा। मासूम बच्चे को खबर ही ना हो सकी कि उसे प्यार करने वाला कौन है। ये मंजर देखकर मेरी आंखों में नमी सी तैरने लगी। फिर राशिद ने उसे गोद से नहीं उतारा। कुछ ही देर बाद हम होटल के फैमिली रूम में आ बैठे। हम देर तक अपने बीते दिनों की बातें करते रहे। उस मुलाकात ने मुझे एक नई राह सुझाई। मेरा महबूब मेरे सामने था, अगर कुछ और मुमकिन नहीं था तो उसके साथ चंद दिन तो गुजारे जा सकते थे। यही मेरा फैसला था और इस पर अमल करने में मैं आज़ाद थी। मैंने उसे अपना घर दिखा दिया। घर के दूसरे लोग रात को दस बजे तक सो जाते हैं। मैंने राशिद को रात में ग्यारह बजे के बाद आने का कहा। ये खेल मेरे लिए कोई नया नहीं था कि डर जाती। मुंबई में मुद्दतों में यही खेल खेलती रही थी। रात को राशिद आ गया और मुझे गुजरे हुए दिन याद आ गए। हम साथ बैठकर गुजरे वक्त के गम भुलाते रहे, होश से मुंह मोड़ते रहे और तूफान को गले लगाते रहे। हमारे बीच फिर से वही पुराना गुनाह का रिश्ता कायम हो गया। मैं उसकी बाहों में टूटने लगी। सुबह होने से पहले राशिद अगली रात आने का वादा करके चला गया। उस रात मैंने एक और खास बात महसूस की कि मिलन की लज्जत का ताल्लुक खतरे और गुनाह के हिसाब से भी है। मिलन की ये लज्जत और राहत मुझे अपने शौहर अनवर के साथ भी हासिल थी, मगर ना उसमें गुनाह की लज्जत शामिल थी और ना चोरी छुपे का मज़ा और ना देख लिए जाने का खतरा। फिर ये ख्याल भी मेरे लिए कम खुशी का नहीं था कि जिससे मुझे मोहब्बत थी वही मेरे जिस्म और मेरी आत्मा को मज़ा और लज्जत दे रहा था। ये सब कुछ मैं पूरी सच्चाई, पूरी ईमानदारी के साथ आप लोगों को बता रही हूँ। मैं जानती हूँ कि मुझे बुरा समझा जाएगा, बुरा कहा जाएगा, मगर सच तो सच होता है। अपने बारे में सच बोलना मुश्किल ज़रूर है, मगर नामुमकिन नहीं। राशिद मुझे क्या मिला जैसे मेरी रूठी हुई खुशियाँ वापस मिल गई। मेरे दिन रात एक नशे में गुजरने लगे, मगर एक दिन मेरा सर चकराया, साथ ही मतली भी महसूस हुई तो मैं कुछ बुझ गई। मैं अब दो बच्चों की माँ बन चुकी थी और अच्छी तरह जानती थी कि ये निशानियाँ किस तरफ इशारा कर रही है। मेरी कोख में एक नई जिंदगी करवटें लेने लगी थी, लेकिन जज्बात ने मुझे इतना अंधा कर दिया था कि मैंने अपने भयानक भविष्य के बारे में भी नहीं सोचा। मुझे ये ख्याल भी ना आया कि ऐसी औरत जिसका शौहर बहुत दिनों से देश से बाहर है, माँ किस तरह बन सकती है। अब मैं सोचती हूँ तो मुझे हैरत होती है कि मैं इतनी निडर कैसे हो गई थी। मैं जानती थी कि मेरी जिस्मानी तब्दीली को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता।
चची यानी मेरी सास को इस सिलसिले में मुतमईन करना बहुत ज़रूरी था। मैंने अक्सर बूढ़ी औरतों से सुना था कि माँ बनने के बाद औरत का जिस्म भारी हो जाता है। मेरा छोटा बेटा अभी छह महीने का ही था जो आया के पास रहता था या चची के गले का हार बना रहता था। मेरी कोख से जन्म लेने के बावजूद वो उस आदमी का खून था जिससे मुझे मोहब्बत नहीं थी, इसलिए वो ऊपर के दूध पर पल रहा था। हाँ, अपने बड़े बेटे को मैंने दूध ज़रूर पिलाया था। एक माँ अपनी ही कोख से पैदा होने वाले बच्चों में फ़र्क भी कर सकती है, ये भी एक कड़वी हकीकत है, लेकिन था ऐसा ही। मैंने इसी बात को बुनियाद बना लिया कि दोबारा माँ बनने की वजह से मेरा जिस्म भारी हो गया है, फूल गया है। इस पर मैंने अपनी सास से बात की तो उन्होंने भी मुझे ये कहा कि खास बात नहीं है, ऐसा हर औरत के साथ होता है। इस तरह मैंने अपने लिए राह हमवार कर ली। राशिद पूरे दो महीने हैदराबाद में रुका। ये दो महीने गुनाह और नशे में गुजर गए। फिर वो दोबारा हैदराबाद आने का वादा कर मुंबई चला गया। मैं राशिद का इंतज़ार करती रही और उस इंतज़ार में तीन महीने गुजर गए। राशिद तो नहीं आया। हाँ, दुबई से अनवर के आने की खबर मिली। कोई चक्कर चलाकर वो एक साल पूरा होने से पहले ही इंडिया लौट आया। अनवर के आने से जहां मुझे जिस्मानी तकलीफ से दो चार होना पड़ा, वहीं मुझे ये सुकून भी हुआ कि उसके आने ने मेरे गुनाह को छुपा लिया है। अब कोई मुझ पर उंगली नहीं उठा सकेगा। उसे भी मैंने अपना जिस्म भारी होने की कहानी सुनाकर मुतमईन कर दिया था। एक महीना गुजार कर अनवर को वापस दुबई जाना था। एक महीना होने वाला था और आइंदा हफ्ते वो वापस जाने वाला था। मैं फिक्रमंद हो गई। मैंने उसे उस दौरान ये खुशखबरी भी सुना दी थी कि वो फिर एक बच्चे का बाप बनने वाला है। ऐसे दिनों में जो एहतियात ज़रूरी होती है, जाहिर है मुमकिन नहीं थी। उसका नतीजा जल्द ही जाहिर हो गया। अनवर के जाते ही मेरी तबीयत एकदम बिगड़ गई। कोई छुपाने वाली बात तो नहीं थी। एक बार फिर मुझे डॉक्टर के पास ले जाया गया। उस रोज़ मेरी हालत वही थी जो पहली मर्तबा थी, जब शादी से पहले अम्मी मुझे डॉक्टर के पास ले गई थी। एक ही महीने के बाद ये कतई मुमकिन नहीं कि कोई औरत माँ बन जाए। मेरा शौहर अनवर सिर्फ एक ही महीना तो मेरे पास रहा था। फर्क अगर था तो सिर्फ ये कि अम्मी की बजाय उस वक्त मेरे साथ मेरी सास थी और मैं कुंवारी नहीं थी। लेडी डॉक्टर और मेरी सास के दरमियान क्या बातें हुई मुझे नहीं मालूम, लेकिन उसी शाम को मुझे अस्पताल में दाखिल कर दिया गया। अगले रोज मैंने एक मुर्दा बच्चे को जन्म दिया। चाचा उस वक्त मौजूद नहीं थे, अलबत्ता चची के चेहरे से पता चल रहा था कि वो इस खबर से मुतमईन सी है। मैं अस्पताल में तकरीबन हफ्ते भर तक रही। मेरा ख्याल था कि मुझे अस्पताल से घर ही ले जाया जाएगा, मगर मैं वहां से सीधी रेलवे स्टेशन ले जाई गई, जहां से मुझे मुंबई जाने वाली ट्रेन में बिठा दिया गया। मुझे जैसे ही मुंबई रेलवे स्टेशन का बोर्ड नजर आया, मैं ट्रेन से उतर गई।
इस तरह हैदराबाद से मुंबई आने का ये पहला मौका था, मगर मैं जिस हादसे से गुजर चुकी थी उसे ध्यान में रखते हुए ये कोई खास बात नहीं थी। मैं सफ़र के दौरान खाली जहन से बैठी रही थी। स्टेशन से एक टैक्सी करके अपने घर पहुँच गई। अब्बा और अम्मी मुझे देखकर हैरान रह गए। अम्मी ने न जाने क्या क्या सवाल किया, मगर मैं चुप रही। वक्त इसी तरह गुजरता रहा। मैं सोच रही थी कि चचा ने बड़े सब्र से काम लिया था, वरना बात बहुत बिगड़ सकती थी। मुझे मालूम था कि जो बात मैंने घरवालों से छुपा रखी है, एक न एक दिन ज़रूर खुलेगी। फिर एक सुबह डाकिया घर के पते पर एक रजिस्ट्री लाया तो सारा भांडा फूट गया। खत में मेरे ताल्लुक से सारी बातें लिखी थी, उसी के साथ तलाकनामा भी मौजूद था। चचा ने अपने खत में ये भी लिखा था कि उन्होंने अनवर को तमाम हालात लिखकर उसे तलाकनामा मंगवा लिया है, उसने अपनी मर्जी से मुझे तलाक दे दी है। अम्मी दबी दबी आवाज में मुझे कोसती रही। फिर उन्होंने मुझसे सवाल किया, मैं उन सवालों के सही सी जवाब देती रही क्योंकि अब कुछ भी छुपाना ला हासिल था। मुझे उम्मीद थी कि राशिद अब भी मेरा हाथ थाम लेगा, मुझे मेरी मोहब्बत मिल जाएगी। फिर अब्बा राशिद से मिले और मुझे पहली बार ये बात मालूम हुई कि उसने मेरी शादी के कुछ ही दिन बाद शादी कर ली थी। वो तीन बच्चों का बाप था। ये सुनकर मेरे दिल को धक्का सा लगा क्योंकि जब वो हैदराबाद में मुझसे मिला था तो ये सब कुछ नहीं बताया था। वो जो कहते हैं कि डूबते को तिनके का सहारा भी काफी होता है, यही हाल मेरा भी था। मैंने सोचा अगर उसने शादी भी कर ली है तो क्या वो मुझसे दूसरी शादी कर लेगा। मैं अब भी अपने आप को ये फरेब दे रही थी कि राशिद की मोहब्बत तो मैं हूँ, क्या खबर उसने भी हालात से मजबूर होकर शादी कर ली हो। अब्बा से उसने यही कहा था कि मैं खुद बीवी बच्चे वाला हूँ, रुबीना से कैसे शादी कर सकता हूँ। इस पर भी मैंने हिम्मत ना हारी। अम्मी ने मुझे बहुत जलील किया, बेगैरत तेरी वजह से बूढ़े बाप को एक गैर के सामने बेइज्जत होना पड़ा और तू अब भी उसी का दम भरती है, उसने तुझे ठुकरा दिया है। मैं चीख पड़ी और कहा, नहीं अम्मी, मैंने भी तो शादी की थी, वही कसूरवार कब है। अम्मी ने पूछा, तो अब आखिर तू क्या चाहती है? मैंने कहा, अम्मी मुझे यकीन है कि वो भी मुझे चाहता है, अगर आप उसे जाकर ये कहेंगी कि पहली बीवी रखने पर कोई एतराज नहीं तो वो मान जाएगा। मर्द तो चार चार बीवियां रख लेते हैं, मालूम नहीं मुझमें इतनी हिम्मत कहाँ से आ गई थी कि अम्मी से जिंदगी में पहली बार इस तरह खुलकर सब कुछ कह दिया। अपनी औलाद के भविष्य की खातिर माँ बाप अपनी इज्जत का भी ख्याल नहीं करते। अम्मी उस रोज तो मुझी को डांट फटकार कर रोने लगी, मगर दूसरे दिन सुबह मुझे कहने लगी, ठीक है रुबीना, आज शाम मैं उसके घर जाकर बात करूंगी, क्या खबर वो मान ही जाए। शाम को अम्मी अब्बा के आने से पहले राशिद के घर गई तो मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था। राशिद अब भी सामने वाले घर के निचले हिस्से में रहता था। मैं कई बार उसे आते जाते देख चुकी थी। मैंने कमरे की खिड़की से नीचे गली में झांक कर देखा। ये वही खिड़की थी जिससे मेरी बदकिस्मती का आगाज हुआ था। अम्मी को मैंने घर के दरवाजे पर दस्तक देते देखा। दरवाजा राशिद ने खोला और अम्मी अंदर चली गई। मेरे होठों पर उस वक्त यही दुआ थी कि अम्मी कामयाब लौटे। मैं खिड़की में देर तक खड़ी रही और फिर मेरी आंखों ने एक ऐसा मंजर देखा।
कि उसके बाद कुछ और देखने की आरज़ू ही ना रही। मेरी ही हम उम्र एक औरत अम्मी का हाथ पकड़कर उन्हें दरवाजे से निकालते हुए चीख रही थी, निकल जा मनहूस बेगैरत बुढ़िया मेरे घर से बाहर, तुझे अपनी आवारा बेटी के लिए कोई और रिश्ता नहीं मिला था जो मेरे घर में आग लगाने आ गई। मेरे ही घर में बैठकर तू मेरे ही शौहर पर डोरे डाल रही थी। सब सुन लिया है मैंने जो तू चुपके चुपके बराबर वाले कमरे में मेरे शौहर से कह रही थी। अरे अगर तेरे सफेद बालों का ख्याल ना होता तो तेरी चोटी पकड़कर तेरे मुंह पर दो थप्पड़ लगाती। अब इधर का रुख किया बेगैरत तो तेरी टांगे तोड़ दूंगी। मेरी अम्मी जैसे पत्थर बनी गली में खड़ी थी, शायद जिंदगी भर में उनकी ऐसी बेइज्जती किसी ने नहीं की होगी। फिर मैंने राशिद को घर के दरवाजे में देखा। उसने अपनी बीवी का हाथ पकड़कर उससे कहा, तुम अंदर जाओ। फिर वो अम्मी से बोला, बड़ी भी रास्ता लो अपना, ये शरीफों का घर है, यहाँ तुम हारी दाल नहीं गलेगी। किसी और के सर मंडो अपनी उस आवारा लड़की को, मेरा उससे भला क्या ताल्लुक। राशिद के ये शब्द पिघले हुए सीसे की तरह मेरे कान में उतरते चले गए। फिर मुझे याद नहीं कि कब मैं तीर की तरह लपक कर बावर्ची खाने तक गई और किस तरह वहां से छुरी लेकर तेजी के साथ सीढ़ियां उतरकर गली में पहुंच गई। गली के लोग अपने अपने दरवाजे खोले मेरी और मेरी माँ की रुसवाई का तमाशा देख रहे थे। राशिद अब भी अपने घर के सामने खड़ा हुआ मेरी अम्मी को और मुझे बुरा भला कह रहा था। किसी पड़ोसी नौजवान ने अपने घर से निकलकर राशिद से पूछा, क्या हुआ राशिद भाई? उसने कहा, होना क्या था मालूम नहीं कहाँ से ये कंजर लोग हम शरीफों के मोहल्ले में आ बसे हैं। इस बुढ़िया की बेटी आवारा है और ये बुढ़िया। राशिद अभी अपनी बात पूरी नहीं कर सका था कि मैंने झपट कर उसके सीने में छुरी उतार दी। फिर मुझ पर जुनून तारी हो गया, वो गिर भी गया। तो मैं उसके जिस्म को छुरी से गोदती रही। किसी की हिम्मत न हुई कि मेरे करीब आ सकता। पतली सी वो गली मैंने एक ही जस्त में उबूर कर ली थी और राशिद उस वक्त पड़ोसी नौजवान से बात कर रहा था। चंद ही लम्हों में तो सब कुछ हो गया था। किसी के वहमो गुमान में भी नहीं होगा कि चंद ही लम्हों बाद वहां कोई कत्ल होने वाला है। मगर शायद मैंने राशिद को नहीं अपनी मोहब्बत को कत्ल किया था, अपने एतमाद का खून किया था। फिर किसी ने पुलिस को खबर कर दी थी। उसी के साथ गली की नाकाबंदी भी कर ली गई थी ताकि मैं फरार ना हो सकूं। मगर मुझे वहां से कहाँ भागना था। नाकाबंदी करने वाले मोहल्ले के लोग ही थे। पुलिस आई और मुझे हथकड़ी पहना दी गई। अदालत में मैंने कुछ भी नहीं छुपाया, सब कुछ साफ साफ बता दिया। फरीदा को भी अदालत में पेश होना पड़ा। उसने मेरे हक में बयान दिया। उसके बावजूद मुझे सात साल की सजा हुई। अदालत ने मेरे साथ इंसाफ ही किया था। इस वाक़े को कई साल गुजर चुके हैं। मैं जेल में हूँ। मेरे घर वाले मुझे नफरत और हिकारत से देखते हैं। अब्बा मुझसे जेल में मिलने कभी नहीं आए। अम्मी एक दफा उस वक्त जरूर मिलने आई थी जब अब्बा और वो मुंबई से कलकत्ता जाने वाले थे। मैं तन्हाई का जहर पीने पर मजबूर हूँ क्योंकि मैं उसकी खुद जिम्मेदार हूँ।
मैंने मोहब्बत की तलाश में सारी सीमा पार कर दी थी, इसीलिए मुझे कुदरत की तरफ से ये सज़ा मिली। मुझे खुदा ने मोहब्बत करने वाले शौहर का साथ बख्शा था, मगर मैंने उसकी कदर न की, बल्कि एक लुटेरे की खातिर उसकी इज्जत दाव पर लगा दी। यही सबब है कि तलाकशुदा होने के बावजूद अब भी अनवर का नाम मेरे नाम का हिस्सा है। मैं राशिद को अपना सच्चा तलबगार जानकर सब कुछ खो बैठी थी, मगर वो बेवफा निकला। मुझे अपने बच्चे याद आते हैं तो मैं पहरों रोती रहती हूँ, जाने वो किस हाल में होंगे और मैं कभी उन्हें देख भी सकूंगी या नहीं। ये भी तो मुमकिन है कि मैं इसी तरह सिसक सिसक कर जेल ही में मर जाऊं।